ओम घृणी सूर्याय नमः। जपाकुसुम सौकाशम काश्यपेम महादुतिम तमो अरि सर्व पापगणम तं सूर्यं प्रणमाम्यहम्। ज्योत्स्नापति निशानाथं तं सूर्यं प्रणमाम्यहम्। तो एक फरवरी से लेकर पंद्रह फरवरी तक बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के स्वामी सूर्यदेव हैं और कुछ दिनों में सूर्यदेव भी मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे और ऑलरेडी प्रवेश किए हुए हैं, सॉरी ऑलरेडी प्रवेश करे हुए हैं, इसीलिए तो मकर संक्रांति होती है। सूर्य जो है शनि की राशि मकर राशि में प्रवेश करता है। सूर्य, गुरु, बुध, शुक्र, पांच ग्रह जो हैं वो ऑलरेडी प्रवेश कर मकर राशि में प्रवेश किए हुए हैं, जो बारह फरवरी तक रहेंगे। बारह फरवरी को सूर्य जो है वो कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो सिंह राशि वालों से दो चीज़ों की बहुत ही इंपॉर्टेंट सुजेशन है कि एक तो अगर आप ब्लड प्रेशर के मरीज हैं तो ब्लड प्रेशर की दवाई ज़रूर खाइए टाइम के ऊपर। योगा, प्राणायाम, डाइट, इसका ध्यान रखें। सूर्य आत्मा है और चंद्रमा मन है, और सूर्य जब शनि के साथ चले जाते हैं तो अपनी सेहत का बहुत ध्यान रखना चाहिए, और वो भी मकर राशि में संक्रमण करते हैं वो। तो कोरोना काल में एक बात का ध्यान रखें, सूर्य आपकी राशि के स्वामी जो है वो मकर राशि में गए हुए हैं, अपनी चेस्ट का ध्यान रखिए। एक सुंदर बात यह है कि राजनीति में, व्यापार में आपको बहुत लाभ मिलेगा। कोई दूर गांव से आपका मित्र आपके साथ में कोई इन्वेस्टमेंट करेगा, कोई नई कंपनी चालू होती हुई दिखाई देती है। कोर्ट कचहरी के मामलों में जीत संभव नजर आ रही है। एक तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक, आठ तारीख को कहीं ना कहीं एकादशी का ध्यान रखें। एकादशी के दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम भगवते वासुदेवाय नमः, दो तरह से ये मंत्र पढ़ सकते हैं। इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें और भगवान विष्णु की आराधना करें। और ग्यारह तारीख को अमावस्या है। अमावस्या के दिन काले कपड़े पहनकर हनुमान चालीसा पढ़ें। नीलांजनम समाभासम रविपुत्र जमाग्रजम छाया मारतंड संबुत्तम तम नमामि शनेश्वरम। शनिदेव की आराधना जरूर करें। और सिंह राशि वालों से एक और सलाह है कि बिल्कुल किसी का ज्यादा विश्वास यह पंद्रह दिन में आप कतई मत करें। सूर्य भगवान को आराधना की आराधना, सूर्य भगवान को सुबह उठकर अर्घ देना यानी जल चढ़ाना आपके लिए लाभकारी हो सकता है। अपनी हड्डियों का ध्यान रखें। सूर्य मकर राशि में जाता है तो मकर राशि के स्वामी शनि है। मकर राशि वालों को generally lumbar and cervical spondylitis की प्रॉब्लम आ सकती है।
एक और सुंदर बात यह है कि अगर आपका काम विदेश से जुड़ा हुआ है तो आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट में एक लाभ मिलता हुआ दिखाई देता है। राजनीति में आए हुए लोग या आने वाले लोग या इंटरेस्ट रखने वाले लोगों को विशेष सुंदर लाभ मिलता हुआ दिखाई देता है। अपनी माता पिता का बहुत बहुत आदर करें, क्योंकि सूर्य पिता है। माता और पिता को प्रणाम करने से आपके जीवन में सुख और सुविधा नजर आती हुई दिखाई देती है। और हो सके तो अपनी तर्जनी में एक रूबी का स्टोन जरूर पहने। रूबी को हिंदी में माणिक बोलते हैं। माणिक पहने कम से कम पाँच कैरेट का सोने में, और सूर्य मतलब रविवार वाले दिन उसको गंगा जल में धोकर किसी पंडित जी से शुद्ध करवाकर पहन ले, आपको डेफिनेटली लाभ मिलेगा। हेल्थ भी अच्छी रहेगी, व्यापार भी अच्छा रहेगा, राजनीति में भी आप चमकेंगे। हरिओम।